इतने पैसे नहीं हैं कि मैं इस प्लेट को खरीद सकूँ The grandmother replied But a merchant who came here a few moments ago Threw it on the ground saying that it was not worth even a half पैसा and went away तब grandmother ने उसकी बात सुनकर जवाब दिया लेकिन अभी थोड़ी देर पहले एक merchant यहां आया था Few moments means थोड़ी देर पहले एक merchant यहां आया था उसने तो इस प्लेट को पकड़ कर जमीन पर फेक दिया और बोला कि यह तो किसी भी काम की नहीं है It's useless इसके तो आधे पैसे भी नहीं मिलेंगे और यह कहकर वो यहां से चला गया Went away The merchant said it was worth nothing to him If you value it, take the dishes you want to take Merchant ने सारी बात सुनी जब दादी मा की तो वो बोला It was worth nothing to him यह उसके लिए बेकार की चीज थी उस merchant के लिए यह प्लेट काम की नहीं थी अगर आपको लगता है If you value it, अगर आप इसकी कीमत लगाना चाहते हैं बेचना चाहते हैं तो ठीक है आप जितनी चाहे dishes मेरे से इस बदले में ले सकते हैं Dishes means तो बरतन उसके पास थे तो जितने चाहे बरतन आप इसके बदले में मेरे से ले सकते हैं The little girl took some dishes of her choice But the merchant was not satisfied with the offer So he gave all the money and his wares to the old woman He needed 8 पैसे for the transport So he asked the old woman for 8 पैसे अब उस लड़की ने क्या किया जैसे ही उसने बोला कि आप अपनी पसंद से चीजें ले सकते हैं तो the little girl took some dishes उसने अपनी चॉइस से कुछ डिशे उठाई But the merchant was not satisfied लेकिन जो merchant था वो इस से खुश नहीं था वो उनको और बहुत कुछ देना चाहता था So क्यूंकि merchant वो first merchant था He was very honest and very nice, kind-hearted So he gave all the money and his wares to the old woman So जो उसके पास जितने पैसे थे और जितने भी बरतन थे वो सारे उसने उन लोगों को दे दिये बरतन पैसा सब दे दिया And he needed 8 पैसे for the transport सिरफ उसको बदले में क्या चाहिए थे उनसे 8 पैसे 8 पैसे चाहिए थे अपने घर वापस जाने के लिए Transport means जिसमें बैट के वो जाता उसके लिए टिकेट के लिए उसको पैसे चाहिए थे So he asked the old woman for 8 पैसे तो इसलिए उसने उस बुड़ी औरत से 8 पैसे मांगे The old woman readily gave him the amount फटा फट से उस औरत ने उसको पैसे दे दिये The merchant took the पैसे and left the place Merchant ने वो पैसे लिए और वो वहाँ से चला गया He quickly went towards the river and paid 8 पैसे To the boatman to take him across the river उसने फटा फट से boatman को वहाँ पे नदी के पास गया वहाँ पे boatman बैठा हुआ था ready था बोट चला के जाने के लिए उसने उसको 8 पैसे दिये और उसको बोला कि मुझे नदी के पार चोड़ाओ Across the river पार Soon the greedy merchant went back to the house of the old woman अब जैसे ही वहाँ से चला गया थोड़ी देर बाद वो लालची merchant जो था वो वापस उस बुड़िया के घर उस old lady के घर जो बुड़ी और थी उस old lady के घर दुबारा पहुंचा When he reached the house, he called the girl and said Bring that plate and I will give you something for it जब वो वहाँ पहुंचा, उसने उस लड़की को आवाज लगाई और बोला, जाओ वो प्लेट लेकर आओ and I will pay, give you something for it मैं उस प्लेट के बदले, तुमें कुछ दूंगा The grandmother replied from inside No, you said the plate was worthless But another merchant has paid a huge price for it and taken it away It is a golden plate The grandmother replied from inside बहार से उसकी आवाज सुनकर दादी मजुथी वो अंदर से बोली नहीं, तुमने तो कहा था के वो plate बेकार है worthless है, useless है But another merchant, लेकिन जो दूसरा merchant आया अभी उसने हमें उस plate के बतले में बहुत बड़ा, बहुत सारे पैसे दिये बहुत बड़ी कीमत दी उसने and taken it away और वो plate हमसे वो ले गया It is a golden plate वो plate तो सोने की बनी हुई है The greedy merchant got angry and left the place saying angrily Due to the other merchant, I lost a small fortune ये बात सुनकर वो जो लालची merchant था ये बात जब उसने सुनी तो उसको गुसा आ गया और गुसे में वो वहां से गया बोलतावा गया, angrily गुसे में बड़ा उस merchant की वज़ा से मैंने अपनी किस्मत को खो दिया I lost a small fortune Fortune means wealth पैसा मेरी किस्मत में जो पैसे लिखे थे वो उस plate उस merchant की वज़ा से खो गए, miss हो गए That was a golden plate, वो golden plate थी He ran down the river side and saw the other merchant in the boat He called loudly Boatman, stop your boat वो भी नदी के पास पहुंचा भागता हुआ तेजी से भागा नदी के पास पहुंचा और उसने देखा कि दूसरा जो merchant था, वो boat में बैठा हुआ था See, he is the boatman and he is the man First merchant, he is sitting in the boat Second merchant जो था He called loudly, उसने जोड से आवाज लगाई Boatman, stop your boat इसको आवाज लगाई boatman को Boatman, boat रोको, रुक जाओ But, लेकिन The merchant in the boat asked the boatman not to stop But, merchant जो बैठा था उसने boatman को बोला, boat नहीं रोकना समझ में आ गया था, उसको कि वो merchant कौन सा था, greedy merchant वही था जिसको लालच आ गया था, golden plate देखकर तो उसने उसको बोला कि boat मत रोको, accordingly The boatman didn't stop और यही बात हुई कि उसने, उस boatman ने merchant को orders को follow किया उसने boat नहीं रोकी गया था, he sold the golden plate and got enough money और शहर पहुच कर उसने वो golden plate market में जाकर shop पे बेच दी, जिसके बदले में उसको बहुत सारे पैसे मिले अपनी जिंदीगी को बिताने के लिए अपने जीवन को जीने के लिए enough money for his living, अपने life को spend करने के लिए बहुत सारा पैसा मिला उसको उस प्लेट के बदले में he lived happily thereafter और उसके बाद से वो वहाँ पे शहर में अपना घर लेकर अपना घर बना कर हासी कुशी से रहने लगा, so children's this was the story which tells us that we should never be greedy, उसको लालच आ गया था उसने पहले वो प्लेट मिस कर दी, दुबारा वो प्लेट लेने के लिए पहुंचा when he again went back to take the plate, but that plate was not there, it was missed from his hands, उसके हाथों से वो प्लेट मिस हो गई, then after that he felt very sad and upset, so we should never be greedy about anything, so this is the chapter, the merchant of Sari, okay students okay